दोस्तो आज हम एक्स्प्लीन करने वाले हैं हाली माई मूवी सावी को जो की आपको जरूर पसंद आएगी इसलिए वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए हम चलिए कहानी शुरू करते हैं तो मूवी की शुरुवात इंग्लेंड से होती है जाम सावी नाम की एक लड़की को जो बहुत ही घबराई होई थी और अपनी कार से कई जा रही थी तभी बीच रास्ते में सावी अपनी कार रोकती है और एक ड़ड़ बोड़ी निकाल कर सड़क की किनारे रखकर वहां से चलिजाती है अब मूवी में हमें पाच महीने पहले का सीन दिखाए जाता है जहां ह तबी उसके हस्बन नकुल और उसके बेटे आदी को देखते हैं और ये लोग नकुल के पापा से वीडियो कॉल पर बात कर रहे होते हैं यहां नकुल के पापा उन्हें अपने पास इंडिया मिलने के लिए बुला रहे थे तब नकुल अपने पापा से कहता है कि उसे छुट जला जाता है अब इसी बीच घर की डोर बेल बशती है और जब सावी डोर उपन करती है तो माँ पर इंस्पेक्टर आईशा होती है जो सभी से कहती है कि वो नकुल को उसके बॉस के मडर के जुर्म में अरेश्ट करने आई है ये सुनकर सावी हरान हो जाती है और वो उनसे कहती है कि नकुल ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता इसी बीच माँ पर नकुल आता है जिसे पुलिस अदेश्ट करके ले जा लेती है खेर अगले दिन सावीर उसका बीट आ दी नकुल से मिलने जेल जाते हैं नकुल सावी को बताता है कि उसने कुछ भी नहीं किया और जब पिछली रात वो अपने काम से निकल रहा था तब पार्किंग लॉट में वो एक आदमी से टकराया था लेकिन उसने उसका चैरा ने दे जिसने बास को मारा है ये सब सुनकर सावी उससे कहती है कि वो लोयर से बात कर रही है वो जल्दी उसे यहां से बाहर निकाल लेंगी और ये सब बता कर सावी वहां से अपने लोयर के पास चली जाती है उसकी लोयर उससे कहती है कि सारे सबूत नकुल के खिलाफ हैं ऐसा द कि नेकल की कार के पास उसकी बॉस की डैड़ बॉड़ी मिली थी और उस रात को नेकल की प्व dependency मेंई अगयाके बॉस को जिस चीज से मारा गया था उस पर नकुल के फिंगर फिंगर पृंट्स मिले हैं और नकुल के कोड़ पर जो खून लगा था वो नकुल के बास का ही था जिसके तहद पुलिस ने नकुल को आरेश्ट किया था अब सबूत के आधार पर सभी के लोयर को भी यही लग रहा था कि नकुल नहीं अपनी बॉस का मडर किया है इसलिए वो कुछ भी ने कर पाएगी सभी लोयर से उस बटन के बारे में बताती है तब लोयर कहती है कि पुलिस ने क्राइम स्पोर्ट पर जाकर एक एक चीज देखी है लेकिन उन्हें वहाँ पर कोई बटन नहीं मिला नकुल काफी जकमी हो जाता है इसके बाद उसे ऑश्पिडल में एडमिर किया जाता है अब ये बाद जब सभी को पता चलती है तो वो तुरंथ हॉस्पिडल आती है जहां वो नकुल की हालत देख कर काफी टूट जाती है सबी नकुल से पूछ दिये कि ये सब कैसे हुआ नकुल उसे पूरी बात बताता है कि उसने ड्रक्स चुपाने के लिए मना किया तो कैदियों ने उसकी यहालत कर दी और उन लोगों ने उसे धमकी भी दी है कि अगर उसने उन लोगों का काम नहीं किया तो वो लोग उसे जान से मार देंगे हाला कि नकुल कहाता कि मैंने उन सब की पुलिस से कमप्लेन कर दी है जिसके कारण उन्हें दूसरे जेल में शिफ्ट कर दिया गया लेकिन ये शिफ्टिंग सिर्फ तीन महीनों की है जिसके बाद उन लोगों को फिर से जेल में भीज दिया जाएगा अब ये जानकर सवी डड़ जाती है उसे लग रहा तकि ना जाने वो लोग नकुल का क्या हाल करेंगे इसके बाद सवी अपनी एक फ्रेंड सिम्रित के पास आती है और उसे सारी बात बताती है तब सवी की कहानी सुनकर सिम्रित अपनी कहानी बताती है ताकि सवी को हुसला मिले वो क्याय दे कि किसी तरह से उसके ममी पापा ने यहाँ पर रहने वाले लड़के से उसकी शादी करवाई थी और यहां आने के बाद उसे पता चला कि उसका हस्बेंड पहले से ही शादी शुदा था, यहां तक की उसका एक बच्चा भी था, जिसके बाद उस सादमी ने उसे एक नौकर की तरह ट्रेड करा, जहां उसका हस्बेंड उसे रोज ड्रिंग करके मारा करता था, और इसी तरह स एक दिन जब उसके हस्बेंड ने उसे भहुत मारा तो उसने किचन से चाको निकाल कर उसे जान से मार दिया जिसके बाद सिम्रित को 10 साल की जेल हो गई दस सल जील में रहने के बाद जब वो बाहर आई तो उसने एक जॉब करी और फिर पैसा जोड़ कर उसने एक अच्छा सा घर खरीदा जिसके बाद उसने अपनी मा को भी बुला लिया यह सब बताकर सिम्रिस सावी से कहती है कि जब तक तक तुम डरोगी लोग तुमको डराते रहेंगे इसलिए तुम्हें किसी से भी डर्ना नहीं चाहिए और यह सुनकर सावी में थोड़ी हिम्मत आती है फिर सावी फैसला करती है कि वो नकुल को जेल से भाँ निकालेगी क्योंकि उसे पता था कि नकुल इनोसेंट है क्या रब अगले दिन सावी कमर्सिल लाइबरेरी आती है और वहाँ पर आकर उन कैदियों के आर्टिकल पढ़ती है जो जेल से भागे थे यानि कि अब सावी का प्लैन था कि वो नकुल को जेल से भागाएगी वहाँ पर आर्टिकल पढ़ने पर सावी को मिश्टर पॉल की बुक मिलती है जिसमें मिश्टर पॉल ने बताय था कि वो किस तरह से जेल से साथ बार भाग चुके हैं इसलिए सावी मिश्टर पॉल की पूरी बुक पढ़ती है और डिसाइड करती है कि वो नकुल को जील से भगवाने में मिश्टर पॉल की मदद लेगी जिसके बाद सावी मिश्टर पॉल का घर पता करके उनसे मिलने जाती है और मिश्टर पॉल से बात करने की कोशिश भी करत मिश्टर पॉल उसकी किसी भी बात का जवाब नहीं देते इसके बाद सावी मही बैठ कर पूरा दिन मिश्टर पॉल के इन्तिजार करती है ताकि वो एक बार उससे बात कर लें तब यह देख कर मिश्टर पॉल सावी के पास आते हैं और उसे अपने घर के अंदर बुलाते है यहां सावी मिश्टर पॉल से जुड कहती है कि वो एक जन्रलिस्ट है और उनका इंटर्व्यू लेना चाहती है जिसके बाद सावी उनसे पूछती है कि वो किस तरह से जेल से भागे थे मिश्टर पॉल बताता है कि पहली बार वो 1999 में रेष्ट हुए थे क्योंकि वो कुछ हिलीगल चीजे बेच रहे थे जिसके लिए उन्हें तीन साल की जेल हो गई लेकिन वो तीन महिने में ही महां से भाग गए उसके बाद उन्हें 2022 में फिर से पकड़ लिया गया मिश्टर पॉल सावी से कहते हैं कि जेल से भागना बड़ी बात नहीं है लेकिन भागने के बाद पुलिस की नजरों से छुपकर रहना बहुत मुश्किल है इसलिए भागने से पहले प्लैन कर देना चाहिए कि वो भागने के बात कहा जाएंगे वैसे किसी भी कैदी के जेल से भागने के बात पुलिस एक घंटे के अंदर हर जगा नाकाबंदी कर देती है इसलिए उन्हें बस और रेलवे स्टेशन से नहीं जाना चाहिए उन्हें किसे ऐसे एरिपोर्ट से जाना चाहिए जहां पुलिस की सोच भी ना पहुंचे इसलिए वो कह दें कि आप ऐसी जगा तलाश करो जहां आपको कोई ढूड़ना पाए साथ ही भागने के लिए फेक डॉक्यूमेंट्स बनाने पड़ते हैं जो फेक हो बट और इसनल लगे जिसके लिए काफी सारे पैसो की जुरत पड़ती है और सबसे जरूरी चीज आपके पास पैसा बेस्टुमार होना चाहिए वो भी कैश में ता कि आप अगले 5-6 साल तक आराम से अपनी जिन्दगी गुजार सको और पुलिस से पकड़े भी न जाओ अब ये सब सुनने के बाद सावी मिश्टर पॉल से पूछती है कि ये फेक डॉक्यूमेंट्स कहा बनेंगे तब मिश्टर पॉल उसे एक डॉक्यूमेंट्स बनते थे फिर सावी अपने घर आती है और एक एक करके अपने घर का समान बेच कर कुछ पैसे कट्टा करती है इसके बाद सावी उस अडूमेंट्स पर जाती है जो उसने पॉल से लिया था यहां सावी एक आदमें से फेक डॉक्यूमेंट्स बनाने की बात करती है जिसके बाद वो लड़का उसे एक सुनसान जगा लेकर आता है और उसे पैसे छिनने की कोशिश करता है लेकिन तब ही वाँ पर मिश्टर पॉल आते हैं और सावी को उन गुंडों से बचा लेते हैं खैर अब इसके बाद मिश्टर पॉल सावी से कहते हैं कि वो जिस दिन उन से मिलने आई थी तब ही वो समझ गए थे कि वो कोई जर्नलिस्ट नहीं है बलकि उसका कोई अपना परसनल मैडर है इसलिए वो उसके पास आई थी अब इस पर सावी मिश्टर पॉल को नकुल के बारे में सब कुछ बता देती है और अब वो चाहते हैं कि वो जिल के अंदर जाकर नकुल को मासे भगाईगी ये सब सुनकर मिश्टर पॉल कहते हैं कि वो ये सब नहीं कर पाएगी क्योंकि जिल के अंदर से भागना और जिल के अंदर जाकर किसी और को भगाने में काफी डिफ्रेंस होता है और सावी जो करने जा रही है उसके लिए पहले उसे क्राइम करना होगा इस पर सावी उनसे कहती है कि वो हर हाल में नकल को बचा कर रहेगी फिर चाहे उसे कुछ भी करना पड़े फिर सावी मिश्टर पॉल से उनका फेक पासपोर्ट और एक गन अरेंज करने को कहती है और मिश्टर पॉल भी सावी की मदद करने के लिए मान जाते हैं खेर इसके बाद हम देखते कि सावी अपने घर को सेल पर लगा देती है और अगले दिन मिश्टर पॉल सावी से मिलने आते हैं जो उसे फीक पासपोर्ट और गन देते हैं याँ मिश्टर पॉल जब भी सावी से मिलते थे तो अपना भीश बदल कर ही मिलते थे ताकि उन्हें पुलिस ना पहचान पाए क्योंकि वो तो अभी भी जेल से फरा रही है इसके बाद मिश्टर पॉल उसे अपने कुट्टे पर गंच चलाने के लिए कहते हैं लेकिन सावी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो किसी बेजुबान की जान ले ये देखकर मिश्टर पॉल कहते हैं कि वो जो नकुल को जेल से बाहर निकालने का प्लैन कर रही है वो उसके बसकी बात नहीं है और ये बोलकर मिश्टर पॉल महां से चले जाते हैं लेकिन सावी मिश्टर पॉल की बात पर ध्यान नहीं देती और आगे की planning शुरू करती है वो घर आकर जेल की सारी information collect करती है और plan करती है कि जेल में जो tunnel है वहाई से वो नकुल को भार निकालेगी जिसके बाद अगले दिन सावी मिश्टर पॉल से मिलती है और उन्हें बताती है कि वो नकुल को जेल की tunnel से बगाएगी ये सुनकर मिश्टर पॉल कहते हैं कि जेल की tunnel से पहले भी एक कैदी ने भागने की कोशिश की थी जिसके कारण उस tunnel को बंद कर दिया गया ये सुनकर सावी मिश्टर पॉल से मदद मांगती है और उन्हें सील्ड एरिया को आते हैं और उसे पूछते हैं कि क्या नकुल को कोई बिमारी थी सावी बताते हैं कि हाँ नकुल को डाइडिया देते हैं कि अगर नकुल की डाइडिया बढ़ जाएगी तो उसे तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट किया जाएगा अभी सुनकर सावी को याद आता है कि बाता है और वहाँ से कब जाता है इसी बीच महाँ पर ऑफिसर आईशा आती है और उसे कहती है कि इस तरह से जेल के भार खड़े होने से तुम्हारा पती भार नहीं आ जाएगा तब सावी उनसे क्राइम स्पोर्ट पर एक बटन ठीक से ढूंडने को कहती है और वहाँ से चल वह बहुत परिशान हो जाती है क्योंकि उसे यहाँ से भाग कर अगले 5-6 सालों का गुजारा करने के लिए पैसे चाहिए थे वो भी जल्द से जल्द इसके बाद सावी कुछ गुछ गुंडों के पास जाती है और उन्हें गन पॉइंट पर रखकर उनसे पैसे मांगती है जिससे वो गुंडे उसे पैसों से भरा बैग दे रहते हैं इसी बीच मौका देखकर वो गुंडे उस पर फाइरिंग करते हैं और सावी बचने के लिए उन पर फाइरिंग करती है जिसमें गुंडे की तो मौत हो जाती है और दूसरा घायल हो जाता है ये देखकर सावी प शिरुवात में देखा था, खैर उसके बाद सावी सीधा मिश्टर पॉल के घर आती है, जहां मिश्टर पॉल उसके फोन को फेक कर उसे एक नया फोन देते हैं, साथ ही वो सावी को अपनी कार चेंज करने के लिए कहते हैं, खैर अब अगले दिन सबसे पहले सावी उनी पैसो से एक कार खरीदती है, जिसके बाद सावी कैश में अपने ले तीन टिकर्स भी खरीदती है, फिर सावी घर आकर नकुल की फेक रिपोर्ट्स बनाती है, और सावी ने नकुल को निकालने में जो एविडेस कलेक्ट किये थे, उन सब को फाड कर डश्ट बीन में फेक देती ह क्योंकि ये अब कोई काम के नहीं थे, इसके बाद सावी नकुल के पापा को कॉल करके कहती है, कि वो कुछ दिनों तक उन्हें कॉल ना करे, ये सुनकर नकुल के पापा इसका कारण पूछते हैं, तो सावी उन्हे कुछ भी नहीं बताती, जिससे वो समझ जाते हैं कि तब वो वैन होस्पिटल के पास आकर रुखती है तब वो मौका देखकर नकुल के फेक रिपोर्ट्स को उनके रिपोर्ट्स से चेंज कर देती है इधर मिश्टर पॉल होस्पिटल आकर फोन की वाइरिंग कार देते हैं ताकि यहां पर कॉल ना लग पाए अब जेल की डॉक पॉडल वैन का पीछा करती है वह दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सावी ने जिन दो लोगों को मारा था वहाँ पर पुलिस आकर इंवेटिकेशन करती है और उन्हें पता चल जाता है कि सावी नहीं उन्हें मारा है इसके बाद पुलिस ओफिसर आइशा को कॉल करके सावी क गर पहुंचते हैं यहां उन्हें वाल पर आधे अदूरे एविडेंस मिलते हैं और वो समझ जाते हैं कि सावी जरूर कुछ गलत करने वाली है इसी बीच उनका एक आफिसर उन्हें बताता है कि नकुल को पबलिक होस्पिडल में एड्मिट किया गया है जिससे वो समझ जाते कि सावी भी अब मही गई होगी फिर आईशा तुरंथ हॉस्पिडल के लिए निकलती है अब इदर हम देखते कि सावी उसी हॉस्पिडल में डॉक्टर बन कर आती है जहां नकुल को लाए गया था फिर महाँ पर वो पुलिस को गन पॉइंट पर रखकर नकुल को अपने सा आउंगी तब ये सुनकर नकुल उसके साथ चलने के लिए तयार हो जाता है इसी बीच महाँ पर आफिसर आईशा आती है और सावी को ऐसा करने से मना करती है लेकिन सावी उसे गन पॉइंट पर रखकर लिफ्ट में बन कर देती है और नकुल को लेकर मासे भाग जाती है फ पर देख कर ये दोनों काफी डर जाते हैं फिर सावी अपने फोन से मिश्टर पॉल को मैसेज करती है और उन्हें जू से आदे को लेकर आने के लिए कहती है इसके बाद सावी वहाँ से निकल कर दूसरी तरफ जाने लगती है अब इदर हम देखते कि ऑफिसर आईशा साव के घर आती है तलाशी लेने के लिए इसी बीच उसकी नजर डश्ट बीन पर पड़ती है और वो समझ जाती है कि सावी ने वोल से हटाय सारे एविडेंस कहा चुपाये हैं जिसके बाद आईशा उस डश्ट बीन से सारे पेपर्स निकाल कर अपने साथ ले जाती है इधर हम सावी और नकुल को देखते हैं जो एक जगा रुक कर मिश्टर पॉल का वेट कर रही थे तब ही मिश्टर पॉल सावी के बेटे आदी को लेकर एक आईसक्रिम वाली वैन में आते हैं और सावी और मिश्टर पॉल आदी को देखकर खुश हो जाते हैं कि हम मौका देखकर व उनके उपर एस्क्रिम रख देते हैं जिसकी बात पुलिस जब मिश्टर पॉल की वैंट चेक करती है तो उनने कुछ भी नहीं मिलता और वो लोग मिश्टर पॉल को मासे जाने देते हैं फिर जब वो लोग शहर से भार आते हैं तब मिश्टर पॉल उन्हें एक जगा उतार और मिश्टर पॉल सावी से कहते हैं कि उन्हें कभी लगा नहीं था कि वो ये काम कर पाईगी तब सावी भी मुस्कराती है यानि उसने आप रूफ कर दिया था कि पतनी अपने पती को बचाने के लिए किस हद तक जा सकती है ख्यारी दर हम देखते कि आईशा उस डश्टबीन से निकाले गए कागज और घर से मिले एविडेंस को मिलाती है और उन्हें एक एरपोर्ट का नाम दिखता है जिससे वो समझ जाते कि वो लोग उसी एरपोर्ट से भागने वाले हैं तब आईशा अपनी टीम के साथ सावी और नकुल को पकड़ने के लिए एरपोर्ट पहुंचती है और सावी और नकुल को ढूड़ने लगती है लेकिन वाँ तो ये दोनों कहीं भी नहीं मिलते यहां हम देखते कि सावी एरपोर्ट के जरिये नहीं बलकि समुद्र के जरिये दूसरे देश के लिए निकल जाती है दरसल सावी ने जान बूच कर अपने घर की वाल में आधा दुरा एरपोर्ट का नाम छोड़ा था और बाकी का उसने डश्ट बीन में रखा था ताके प पाइशा यहां इमेजिन करना शुरू करती है कि उस दिन मडर कैसी हुआ होगा जिससे उसे पता चलता है कि नकुल ने अपनी बॉस को नहीं मारा दरसल नकुल जब अपने काम से वापस आ रहा था उससे पहले ही किसी ने उसके बॉस को मार दिया था इसी बीच जब नकुल पर नकुल के फिंगर्स प्रिंट्स आए थे अब सारा सच जानने के बाद आईशा एक बार फिर से महाँ पर बटन को खोजने लगती है तब उसे याद आता है कि जिस रात नकुल की बॉस का मडर हुआ था उस रात तो बारिश हो रही थी जिसके बाद आईशा महाँ पर अप यानि कि ये प्रोफ हो गया कि नकुल बेकसूर है जिसके बाद आईशा उस बेटन को लेकर वाँ से चली जाती है ख्यार अब इधर हम नकुल के पापा को देखते हैं जिनके पास एक पासल आता है और उसमें सवी ने उन्हें अपने नए घर की फोटो भीजी थी दरसल आता है कि उन लोगों ने कितना समय लगा दिया उन्हें पकड़ने में जिसके बार मिश्टर पॉल उनके साथ चले जाते हैं और ये मूवी यही पर खतम होती है दोस्तों आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कॉमेंट में जरूर बताएगा वैसे में अगर आपको एक चैनल नया है इसलिए से सब्सक्राइब करकर बेल आइकन दबा दिजेगा